राश्ट्रे मानव अधिकार आयोग के स्पेशल मॉनिटर बालकृष्ण गोयल एक दिवसी प्रवास पर रिवा पहुंचे हैं इस दौरान उन्हें रिवा के कलेक्ट्रेट सभागार में कई विभाग के अधिकारियों की बैठक ली इस दौरान राज्य और केंद्र सरकार द्वारा मानव अधिकार के लिए चलाई जारी योजनाओ के जमबंद में भी जानकारी ली गई राश्ट्रे मानव अधिकार आयोग के स्पेशल मॉनिटर बालकृष्ण गोयल ने जानकारी देते हुए बताया कि वह मन्द्रप्रदेश के छेदिवसी दोरे पर आये हैं उन्होंने कल सीधी में और आज रीवा में धौरा किया है इसके बाद वह सतन, और स्पेशतर विंगार करेंगी इसके अलावा प्रदेश के कई अनने जिलों में भी उनको जाना है उन्होंने बताया कि अपने विजिट के दोरान वे इसकी निगरानी कर रहे हैं कि मानवधिकार के लिए केंदर और राजर सरकारद्वारा चलाई गई इस स्कीम का सही तरीके से पालन हो रहा है या नहीं इसके लावा राजर केंद सरकारदवारा जिनने स्कीम को संचालित किया जा रहा है उनका संबंदित विभागुद्वारा किसे स्थर पर पालन किया जा रहा है इसकी बैठक को लेकर समिक्षा की गई है साथी कुछ देशा निर्देश भी दिये गए है उन्होंने बताया कि अब तक उनके पास रीवा जिले के मानावधिकार से संबंदेत एक भी शिकायते नहीं आई हैं अगर किसी भी प्रकार की कोई शिकायत उनको मिलती है तो उस पर तुरंत निराकरन किया जाएगा अगर किसी जिले में हो रहा है वो देखना रहता है कि आप किसी भी विभाग की जो पॉलिसिज हैं जो स्कीम्ज हैं राज्य सरकार की और केंद्र सरकार की और जो एक्ट हैं उनका इंप्लिमेंटेशन जो है वो ठीक तरीके से होना चाहिए अगर कहीं भी हमें उसमें कमी मिलती है तो वो हमारी की रिपोर्ट दवारा मानिय अध्यक्ष राष्ट्रियमानवदिकार आयोग को प्रेशित की जाती है जिस पर वो संग्यान लेके कारवाई करते हैं इसी क्रम में आज मेरा रिवा आना हुआ है इससे पहले मैं सीधी था इसके बाद मेरा सतना और छतरपुर जाना होगा तो उनका डाटा हमने कुछ कोलेक्ट करने की कोशिश की है कि डाटा के अधार पे हम समझेंगे कि वो लाब जो है वो धरातल तक पहुंच रहे हैं या नहीं पहुंच रहे हैं मुख्य रूप से जो राष्ट्रे मानवदिकार आयोग है अब वो धरातल पर जाके यह समझना चा तो उनका जो है सरकार की पॉलिसीज का फायदा पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा हम केवल शिकायतों तक सिमित नहीं रहना चाते इसलिए हम खुद धरातल पे आके विभिन जिलो में जाके विभिन पर्देशों में जाके इस बात का जायजा लेते हैं कि क्या कमिया है और उनको ठीक करने में फिर आगे कारवाई करते हैं अब कोई शिकायत मुझे प्राप्त नहीं हुई और अगले दो दिन मैं यहीं पे हूँ अगर कोई कोई भी शिकायत आती है तो तुरंत उस पर संग्यान लिया जाएगा तुरंत हम अपना जो हैड़क्वाटर है दिल्ली में उसको सूचना देंगे और यहां भी जो कलेक्टर मोहद्या है उनको बताएंगे कि इस तरह की अगर कोई मानव अधिकारों के उलंगन की अगर कोई चीज सामने आती है तो उस पर जो है हम तुरंत संग्यान लेके जो भी उचितकारवाई होगी वो करेंगे